असलाम अलेकम, वीरो की हाल चाल है? 1699 नो जिदो गुरू गुरु गुबेंद सिंग खाल साप परगठ कर रहे सी ते उनने पांच प्यारा नो अमरत चखा के सिंग मनाया सी ओस तैम की कुछ वापरेया सी अज यसी पूरे दिलायल दे नालत, तरीख दे विचों इस वाकिय दे बारे जानांगी वीडियो वीरो बहुत ज़्यादा इंफरमेटव है तिता अनुच बड़ा को सिखन मिलेगा तो चाल के वीडियो देने दे इस दे बारे जाने है जास्च ए बहुत वड़ा देन सी बहुत इतिहास कारा ने इस दिन वारे लिखिया है पर जो इस जासूस ने लिखिया है वो तुसी शायद पहला कदे भी नी पड़या होना इत्थों तक ए जासूस लिखदा है कि उस दिन इसने पंजा प्यारया दे लहू लहान होई शरीर अपने अखी देखे इस सब देखके कि में ए जासूस गुरुगोविज सिंग जी दी फौच परती हो गया बाच्चों इस जासूस ने उस दिन अनांद पुर्दी तर तीते की कुछ देखिया इस पूरा तो हनू इस वीडियो च दसांगे सब तो पहला आपा ए जान लिए कि ए जासूस है कौन सी इतिहास कार एदा नाम अबू उल्तुरानी दास देने इतिहास कारा दा ए मनना के औरंग जेव ने इनू अनांद पुर गुरुगोविज सिंग जी दी जासूसी लिए पर जासी ते तकरीबन दो साल ए जासूसी करदा रहा पेश बदल के है नांद पुर साब रहनदा सी वैसे है मुसलिम सी पर ब्राह्मन दे पेश चे है गलाबे माली कोड अनाद पुर साब दी तरती ते रहनदा सी ते गुरु गोबिन सिंग जी जँ जसु सी करके पर गड़ पर पर ईदासी और अंगजेवनू कि कर रहे ने गुरु गोबिन सिंग जी की हो रहा आए अनाद taking picture चा थे उस दिन दी वी इसने रपर पर जी से जश दिन खाल सा परगट किता सी गुरु गोबिन सिंग जी ने पर अबू उल्टरानी लिखदा है के मेरी जिंदगी दियो आखरी रिपोर्ट सी और अंगजेबनो के उस तो बाद मैं कोई भी रिपोर्ट और अंगजेबनो नहीं पेजी उस दिन उसने ऐसा की देखिया हो थे पूरा अपनी कताब चे उसने लिखिया है अबू उल्टरानी अपनी कताब चे की लिखदा है हो न उ लिखदा है के जिस दिन गुरु गोबिन सिंग जी ने अमरत त्यार कीता दिवान वेचे हाजरी पेंटी तो चाली हजार सी कई तहासकरा ने एक गेंटी असी हजार लिखिया पर अबू उल्टरानी रंगजेवदा उ जासूस एक गेंटी पैंटी तो चाली हजार लिखदा है अग्यों लिखदा है के मुगलान दे चार तख्त ने दिली आगरा लहौर ते कला नौर पर एक पहाड़ी दी स्टेज ते लगया एक तख्त मुगलान दे सारे तख्तानू मात पौंदा सी एक जासूस उस तख्त दी कल कर रहा है जो गुबिन सिंग जी ने उस दिन दिवांच उस स्टेज ते लगाया हुया सी एक कह रहा है के मुगलां दे सारे तख्ता अनू फेल करदा है एक पहाडी ते लग गया एक तख्त अगे है की लिखदा है उस दिन सिखां दे गुरू दा लिबास चर्त जलाल ते तेज चल लिया नहीं सी जा रहा एक अलता अपन सब नू पता है के उस दिन गुरू गोविन सिंग जी दे चेरे ते जो नूर सी जो जलाल सी जिस वीर रस्ट गुरू गोविन सिंग जी सी के आम बंदा देख भी नहीं सकता सी गुरू गोविन सिंग जी बल एही गल ए अबू उल्तरानी अपनी कताब च लिख रहा है गुरू दरवार्च आए करपानू म्यांचो कड़ेया बावाज बलंद केहा मैनू एक सिर्दी लोड है गुरू गोविन सिंग जी ने थे सीस दी मंग कीती सी फिर अग्य की लिखदा है या बोलतरा नी बगैर सोच विचार ते किसे हिल जुल दयाराम उठेया थे हाजर होया अच्छे बहुते इतिहास कराने जो लिखिया है वो ये लिखिया है कि गुरू गोविन सिंग जी ने जो पहली वार सी समंग गया तक कोई ने उठेया फिर तीसरी अवाज ते पाई दयाराम जी उठेये पर अब्बू उलतरानी ये थे लिख रहे है कि बगैर सोच विचार ते किसे हिल जुल पाई दयाराम जी उठेये इस तो बाद ए जासूस फिर की लिख दा है गुरू ने पर एदर बार जो सम्दे सम्णे जिथे ओ खड़े सन एक वार कीता ते सिर तर नालों अलाग कर देता अब्बू उलतरानी ये लिख रहे है कि पूरे दिवांच सारी संगदे सम्णे गुरू गोविन सिंग जी ने पाई दयाराम जी दे उत्ते वार कीता ते उना दा सिस तर्तों लग कर देता उस तों अगे फिर है की लिख दा है कि सब्च संसनी फैल गई सब्दे सार रुक गे होन इंज लग रहा सी गुरू गोविन सिंग जी अपने सिखानों बहुत ज़ादा प्यार करते सी एक सिख नू शर्याम बुला के उस दा सीस तड़नलों लग कर देना संगत वास ते कोई आम गल नहीं सी अबू उल्तरानी लिख दा है के हर पासे डर्दा महौल पैदा हो गया ते संसनी फैल गई उस तो अग्ये फिर की होया गुरू ने फिर गर्जमी ते कड़कमी अवास चे कहा मैनू होर सिर्दी लोड है चट तरमचंद उठेया जा गुरू नू ने वसकार कीती ते गुरू दे एको वार ने इस दा सिर्दर्दों वक्ष कर देता होन इस जासूस दे मताबक पाई तरमचंद जी दा सीस वी गुरू गोविन सिंग जी ने सारिया संगतां दे संबने ही तरतोलग कर देता उस तो अगे फिर की लिखदा है के दिवान चहुन पा जड़ पै गई जद गुरू गोविन सिंग जी ने अपने दुजे सिख दा सेर तरतोलग कर देता था पूरे दिवान चिपा जड़ पै गई संगतां चहडबडी माच गई गुरू ने फिर वा अवाज बलंद एक होर सी समंग गया हिम्मत राए मौकम चंद साहब राम इना सब नू कतल कर देता क्योंके एक गुरू दा सेख नहीं सी पर क्योंके एक उस समय सिखी तो अंजान सी ता एक कतल शब्द बरतदा है सिर्थ तड़ा नलों वखरे कर देते उन्हें कह रहे है कि सब दे सिर्थ गुरू साब ने तड़ नलों वखरे कर देते कई आदमी पजे पजे गुरू दी माता कोड पहुंचे सारी गल जाद सी एक आलदा जिकर भी आपानू कई एतिहास करां तो मिलदा है के कई मसंद कठे हो के माता गुजर कौर जी कोल गए सी सारी कहाणी उन्हें जाद सी उन्हें पढ़ कौन दी कोशिश कीती सी मसंदा दी एन्नी हिमत सी के मसंदा ने एत्थों तक कैदता सी के गुर्गोबिन सींजी नू फढ़ के एक कामरेच कैद कर दो ते उन्हें दी थां साहवजादा बाबा अजीत सींजी नू गुर्गदी सौंप दो एही गल अब्बू उल्तरानी और अंगजेवदा एजासूस लिख रहाए इन्हें नमी एक गल लेड कीती है एथे इन लिख रहाए के कई आदमी पज्जे पज्जे गुरू दी माता कोड पहुंच गए सारी गल जाद सी ते दस्या के गुरू ने पंज्जा दे शरीरा ते कपड़या नू चंगी तरह तो दिता फर्ष भी साफ कर दिता खुंदा कोई दाग ना रहन दिता इन लिख रहा है के गुरू गोबिन सिंग जी ने पंज्जा प्यारया दे सीस लैंटो बाद उना दे कपड़या नू ते ओ जड़ी स्टेज सीगी ओ चंगी तरह साफ कर दिता के खुंदा कोई भी दाग ओ थिना रहन दिता जमई नमीगल इसने लिखिया एक किसे इतिखासकार ने इस दा जिकर नी कीता है उन अगे है की लिखदा है फिर उना काफरां दे गुरू ने एक दा सेर दूसरे देता अड़ना रला मिला के पंजे लाशां ते चिट्टे कपड़े पादेते गुर्गोविन सिंग जी नू काफरां दा गुरू लिख रहाए है क्योंके और अंग जेव दा पे जिया है जसू सी गुर्गोविन सिंग जी दा सेखता नहीं सी जिनने भी यह मुगल सी और अंग जेव होनी सी गे गुर्गोविन सिंग जी नू काफर ही कहनदे सी जाधा तर जड़े मुगलां दे जी आपा दस ता बाइस देखिए ता उदे चे काफर ही लिखिया गया है गुरु गोविं सिंग जिन्हों इना वल्लों ता इथे हैं लिख रहा है के काफरां दे गुरु ने एक दा सेर दूसरे दे ता ड़ना रला मिला के पंजे लाशा दे चिटे कपड़े बादे ते फिर एक पत्फर दा कुंडा मंघवाया गया उसदे उते एक लोहे दी कडाही जिसनू कुंडे नहीं सी लगए होए उसकडाही चपाणी पा आबे हया बढाउन लगए हुन लोहे दिये कडाही जिसनू बोल रहाए अपाँ उसनू बाटा कहने आ क्योंके खंडे बाटे दी पहल त्यार कीती गई सी उस दिन ता बाटे नू एहे लोहे दी कडाही लिख रहाए कि उधे ते कुंडे नी सी लगे हुए उने लिखे रहा है के उस कडाही च पानी पा आबे हया बनाओन लगे उ बाटे च सतलोज दा जल पाया गया सी जिसनू अमरत बनाया गया ते मुसलिम मत च जड़ा पवित्तर पानी हुनदा उसनू आबे हया के आजानदा जिने लिखे रहा है के लोहे दीओं गडाहीच पाणी पाके अबे है बनाओ लगे अगे फिर एक की लिखे रहा है का फराण दा पीर उस गडाहीच तलवार फेर रहा सी हुन तलवार एक खंडे नो लिख रहा है गुरु गोबिन सिंग जी उस बाटेच खंडा फेर रहे सी अगे फेर लिख रहे है के तलवार फेर दे हुए कोई कलमा पढ़ता रहा गुरु गोबिन सिंग जी बाणी पढ़ रहे सी उसनू गोबिन सिंग जी ने बाणी दा उचार न कीता बाणी पढ़ी अगे है की लिख दा है के एसे समय काफरां दे पी दी किसे औरत ने उस कड़ा ही वे चलिया के कुछ पाद था एदे बारे भी अपनों सब नों पता है इतिहास लिख लिख देने ओ एक वखरा विशा है अगे जो अबु उलतरानी लिख रहे है ओ बहुत वड़ा दावा कर रहे है अगे है लिख रहा है के हुण आबे हया त्यार हो चुका सी गुरू ने उना लाशां तो पड़दा चुकिया पहला दया सिंग दे सराने बैठ उस दा मूँ खोल के आबे हया उस दे मूँ बेच पा देता सिर्दे बाड़ा वेच पाया ते सारे शरीर ते छड़किया ते आख्या बोल वाहिगरू जी का खालसा वाहिगरू जी की फते अगे है लिख रहा है के एक केंदे सार ही दया सिंग उठके खड़ा हो गया अबू उल्तरानी ये थे लिख रहा है के पूरी संगर दे समने गुरू साहिब ने इलाश लिख रहा है के उलाश तो परदा चुक्या ते उपवित्तर अमरत पाई दया सिंग जी दे मूँ विच पाया ते उन्हा दे बाडाँच छड़के आ ते शरीर ते छड़के आ ते बोल लिया बोल वाहिगरू जी का खालसा वाहिगरू जी की फते इदे कैन दे मताबक ए सुन दे सार ही पाया दया सिंग जी उठके खड़े हो गए ते उची अवास च बोल ले वाहिगरू जी का खालसा वाहिगरू जी की फते हजारां लोकां दे हुन्देयां भी किसे दी साधी अवास भी नहीं सुन रही सी हुन्जदों गुरू साहिब ने सीस मंगे सी उदों लेह रहा है के पगदर माच गई सी ते हुन हजारां लोकां दे हुन्देयां भी सब चुप बैठे सी किसे दी साध दी अवास तक नहीं सी आरी सब गुरू दी कीती इस करामात उते मुग्द होए किसे जादू दे असर हेट की ले होए बैठे सन एसे ही तरह गुरू ने बाकी चारा नालवी कीता सब ते आबे हया छेड़क वाहे गुरू जी का खालसा वाहे गुरू जी की फते बला पंजानू मुड़ जियांदा कर देता ते फेर गुरू उनानू तंबू विचला गया एथे अबू उल्तरानी रंग जेवदा पे जया ओ जासूस अपनी कताब ये लिख रहा है ये दावा कर रहा है के गुरू गोबिन सिंग जी ने पंजान प्यारयानू पूरी संगत दे सम्णे मुड़ जियांदे कर देता ते अपने तंबूच लेगे उना एथे बाकी जड़े एथे हास कारां दी एक रल्मी मिल्मी राया ओ अबू उल्तरानी तो वक्री आजादा तर ओए लिख देने के गुरू गोबिन सिंग जी ने जदो सीस मंगे ते जदो सेख हाजर होए सीस कटन तो पहला ही गुरू गोबिन सिंग जी ओना फड़ के तंबू बेच लेगे ते तंबूच ही सीस कटन दी अवाज आई ते ओथो फिर पंजाब प्यारया नू गुरू गोबिन सिंग जी सब्दे सम्णे उस स्टेज ते लेके आए पर अबू उल्तरानी ये थे ए लिख रहा है के सब्दे सम्णे ही गुरू गोबिन सिंग जी ने वार की ते अमरेज छड़के उना नू दवारा जयांदा कीता त फिर उनन तंबूच लेकी गई उनने बिलकुल एक नमी गाला जो अबू उल्तरानी है थे दावा कर रहा है अग्ये फिर की लिख दाया के कुछ चिरबाद गुरू दे पिछे ओपंजे आदमी तंबूचों बहर आए हुण उनना ने नमे लवास पाए होए सी ओपंजे मुड़ जिन्दा कीते आदमी तंबूटों बार आ खड़े हो गए गुरू ने बीर असन कर उनना तों आबेहया मंगया उनना ने पुछिया तुसी इस अनमूल बस्तू लई की किता है इदे मतावे फिर गुरू साब ने थे किया कि मैं प्रण करता हां कि मैं अपने माता पिता अलाद सब कुछ कुरवान कर दियांगा अपना सर्वंस कुरवान कर दियांगा ते फिर उन्ना पंजाने गुरू जी नू आप बे हया देता गुरू दा नाम उस वक्त तो गोबिन दराये तो गोबिन सिंग हो गया गुरू ने पंजाने नाम नालवी सिंग जोड़ देता दया सिंग, तरम सिंग, हिम्मत सिंग, मौकम सिंग, साहिब सिंग अगे हे लिख दाए के उस तो बाद हजारां आदमिया ने ओ आबे हयात पीता हजारां संगता ने अमरत पान उस दिन कीता अगे फिरे लिख रहे है के मैं बहुत पच्चताया ते रोया क्योंकि ओ जो कौतक सी ओ देख के किसे दावी मन पिगल सकता है यह लिख दा है के मैं बहुत पच्चताया ते रोया मैं थो ना रहा गया मैं भी अपने आपनों तिकारदा होया गुरू दे चरना ते जाड़ गया उस तो अबे हया दी दात मंगी हुन सोच के देखो जिस दी जसुसी करना आया सी जिसनू अपना दुश्मन मानदा सी जिसनू काफिर लिखदा सी गुरू गोबिन सिंग जी दे इस कौतक ने इस दुश्मन नू भी पिगला दिता यह पच्चताया रोंदा अपने आपनों बुरा पड़ा केंदा जाके गुरू तो अमरत दी दात मंगदा है अगे फिरे लिखदा है के गुरू जो पहला तो ही मेरा पखंडते फुरेव जानदा सी मैंनू था पड़ा दिता अगे ए ए लिख रहा है के गुरू साब नू पहला तो ही पता सी मेरी मकारी दा मेरी जसूसी दा के मैं जसूसी कर रहा है पर फिर भी मैंनू थापड़ा दिता मैंनू आबे हयात प्या के मेरा नाम अबू उल्तरानी तो अजमेर सिंग रख दिता उन एथे गुरु गोविन सिंग जी दे रंग देखो कि मैं अपने दुश्मना नू वी उनने गलना लाया और उन्दे करलोंदे जासूस नू गुरु साहिब ने थापड़ा दे के गलना लाके उनू अजमेर सिंग बना देता मेरे जन्मा थे पाप कटे गए मैं गुरु दी फॉस्च परती हो गया थे कई जंगा जुलम दे खलाफ लड़िया मैं उस दिन अपनी जंदगी दी आखरी रिपोर्ट और अंगजेव नू पे जी उस दिन तो बाद जासूसी इन्हें बंद कर देती और अंगजेव दी करनी ते गुरु दा सिंग बन गया अबू उल्तरानी तो अजमेर सिंग बन गया ते उस दिन इसने जासूसी दी ओ आखरी रिपोर्ट और अंगजेव नू पे जी सब कुछ लेख के पे जया उस दिन होया उस दिन वापरी ते अखी देखी कटनादा सारा हाल मैं और अंगजेव नू लेख के पे जत्ता ते बड़े जोरदार लफजाच तारना कीती कि खबरदार जो जहूं दे जाग दे रब नाल ते विरो अजिदी वीडियो दे वेच असी ये देखिया है कि एक मुसल्मान जसूस अबू हरेरा जड़ा है उन्हें वाक्या दस्या है जड़ा पांच प्यारानों जो गुरू को बेंद सेंग ने अमरत चखाया सी लेकिन ये वाक्या में पहले काफी दफ़ा सुन चुके हैं मैं होर विदवाना दा इस तरह किसे विदवान ने वाक्या नहीं दस्या सारे ये वाक्या विच में लगा कि गुरू साहब अंदर ले गए उठे जाकि उन्हाने उन्हानों सीज कटेया सीज कटन दी वाज आई ते फिर तलवार खुना लटपाते गीसी बार रहे फिर दूसरे ने ले ले फिर तीसरे इस तरह दा रहे लेकिन जड़ा एह दास रहे है ये वाक्या पहली दफ़ा आया है ते ये विच्टियों कहा रहे है कि गुरू की बेंसे ने मुर्दया नों जिन्दा कीता जबके किसे भी मरे बंदें नों जिन्दा करन दी ताकत सरफ अल्ला रब लिजदी जातों है इस कार के ये जड़ा एक आथक है जड़ा हिस्ट्र लाजमी तौरत है तो ही दसना कि जड़ी आज़ी दी सी वीडियो देखी है इदे विच्ट किनी सचाई है किनी हकीकत है ये वीडियो सचा है जा कि एक काथक ने अपने ही ख्याला देक मन कड़कर अपने को कुछ कहानी विच्ट मना आके इदे अंदर एड़ कीती है वी रो तो तानु आई दी वीडियो किस्ता नहीं लगी किमेंट कारके अपनी राइदा इजहार लाजमी करना क्योंकि मैंनों आज दी वीडियो तो काफी कोश्च से कंतों मिले आवे अपना टेर सरा क्या रखना द्माम याद रखना अल्ला फेल